Lok Sabha chunav 2024 को लेकर माहौल गरमाया हुआ है। कई राज्यों में वोटिंग जारी है। इसी बीच waris Punjab De के प्रमुख अमृतपाल सिंह का नाम चर्चाओं में आया है। ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि अमृतपाल सिंह जेल के भीतर से ही लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है। दरअसल अमृतपाल सिंह की मां बलविंदर कौर ने खुद अमृतपाल के चुनाव लड़ने की बात कही है। बलविंदर कौर के मुताबिक अमृतपाल सिंह चुनाव लड़ने के पक्ष में नहीं था, लेकिन अब हालत को देखते हुए उसे ऐसा करना पड़ रहा है। इससे पहले 24 अप्रैल को अमृतपाल सिंह के कानूनी सलाहकार राजदेव सिंह खालसा ने भी दावा किया था कि waris Punjab De के प्रमुख चुनाव लड़ेंगे। ऐसे में अब अमृतपाल सिंह के चुनाव लड़ने की खबरों ने हर किसी का ध्यान अपनी ओर खींच लिया है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या अमृतपाल सिंह चुनाव लड़ेंगे या नहीं? अगर हाँ, तो वो कौन सी सीट से चुनाव लड़ेंगे और क्या वो जेल में रहते हुए चुनाव लड़ सकते हैं? आइए जानते हैं इस वीडियो में। दरअसल अमृतपाल की मां बलविंदर कौर ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि अमृतपाल के पिता और चाचा जेल में मिलने गए थे तो एजेंसियों की मौजूदगी में बात भी नहीं हो सकी, क्योंकि एजेंसियां नहीं चाहती कि अमृतपाल चुनाव लड़े। उनकी मां ने दावा किया है कि एजेंसियों को इस बात का डर है कि सरकार के जुल्म और अन्याय की कहानियां दूसरे देशों तक भी पहुंचेंगी। इसके साथ ही ये भी दावा किया है कि बड़े पैमाने पर युवाओं पर हो रहे सरकार के अत्याचार को रोकने के लिए धर्म आंदोलन का बड़ा रूप देने के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा कानून खत्म करने, बंदी सिखों की रिहाई और पंजाब के दर्द को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले जाने के लिए अमृतपाल सिंह चुनाव लड़ेगा। इस बीच ऐसी चर्चाएं हैं कि अगर अमृतपाल सिंह चुनाव लड़ता है तो वह khadoor sahib लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में उतर सकता है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या जेल में रहते हुए चुनाव लड़ा जा सकता है? अगर कोई व्यक्ति जेल में बंद है या न्यायिक हिरासत में है तो उसके चुनाव लड़ने पर तब तक रोक नहीं है जब तक कि उसे किसी मामले में दोषी करार न दिया जा सके। दोषी करार दिए जाने के बाद भी अगर सजा दो साल से कम है तो चुनाव लड़ा जा सकता है। जनप्रतिनिधि कानून के तहत जेल या न्यायिक हिरासत में बंद व्यक्ति को वोट डालने का अधिकार नहीं है। जनप्रतिनिधि कानून की धारा 62(5 के अनुसार जेल में बंद कोई भी व्यक्ति वोट नहीं डाल सकता, फिर चाहे वो हिरासत में हो या सजा काट रहा हो। खैर, अब देखने वाली बात है कि अमृतपाल सिंह जेल में रहते हुए चुनाव लड़ता है या नहीं। आपकी क्या राय है इस खबर को लेकर, आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। धन्यवाद।